मेरा नम है इलाईशेन और कल मैंने स्लग तेरा का सफर तै किया जो मेरे लिए इतना मुश्किल नहीं था हमें यहाँ सेफ रहने के लिए स्लग स्विंग करने पड़ते हैं मेरे नए दोस्तों की वज़ा से मैं इस कॉंपेटिशन में पहुचा हूँ जहां मुझे कुछ स्लग जीतने होंगे तुम जल्दी करो पहला राउंड आग्रा स्कॉच पास गुपा में शुरू होगा अब मुझे सिर्फ और सिर्फ जीतना है यह बावारी शुक्रिया प्रॉंटो यह चटाना पे चड़ना आसान गामा नहीं है मैं अभी गिरने वाला था वो भी चाथी बार वो तो तुम मेरे हुनर की वज़ा से बज़ गई जी वरना यहां तक लाना किसी आव आदमी का काम नहीं हाए बढ़िया तुम दोना अब तक कहा रह गई गई पूल्ट लावा, रेजर शाप फ्लिप्स और एक सुस्त मोलिनॉइट जिसकी वज़ा से हमें देर हो गई क्या मैं तो तेज़ चड़ा था ना पर तुम सीधे रास्ते से क्यों नहीं आए क्या यहां आने के लिए रास्ता भी है आज अब मेरे साथ हो तो तुम्हें डरने की कोई जरुवत नहीं मैं तो बस तुम्हारी बुराई से लड़ने के लिए तुम्हें ट्रेन करना चाहता था अच्छे बात यह है कि तुम पहुंच गए अब सवाल यह है कि तुम्हारा मुकाबला किस से है समभल कर लड़ना वरना तुम्हारा भी यही हाल होगा समभल कर यह लावाले इस तुम्हें जला कर आख कर सकते हैं आई जी अरे वाब रही वैसे यह बहुत ख़तरनाख था पर साथ ही उतना ही मसेदार भी द्वंद्वयुत के लिए यह हमेशा ऐसी ख़तरनाख गुफाई चुनते हैं क्या अरे भागल मत बनो तॉर्णूमिंट का हर एक मुकाबला अगल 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 गुफाई में ही होता है शायद सबसे ख़तरनाख गुफाई उन्हें फाइनल मैच के रखा होगा यही तो प्राबलम है मैच किस से है और किस तरह की है यह वो मैच शुरू होने से पहले नहीं बताते क्या पता मुझे शायद एक शाप शूटिंग मुकाबला करना पड़े या किसी मशीनी जानवर से लड़ना पड़े कुछ भी हो सकता है वो सब मुझ पर छोड़ दो मैं अपनी भविश्यवानी जानने की कला से तुम्हे सब कुछ पहले ही बता दूँगा ना जान से सुनो यह वन अन वन फाइट है तकड़ा मुकाबला बताने के लिए शुक्रिया कोई बात नहीं तुम्हा के लिए तो मेरी जान भी हाज भी है ना दोस्ट तुम्हे कभी बताये नहीं कि तुम्हें लावा से परेशानी नहीं होती अब नहीं बचोगे ये वाला मैंने सबसे आखिर के लिए रखा था मैंने भी हमें हमारा पिन है मिल गया इलाई शेर जो चाहें ले दो मिस्टर शेर मुझे पता है तुम कौन सा चुनोगे मैं तुम्हें बहुत मिस्स करूँगा तुम्हारा ट्रेशर बहुत अच्छा स्लग है पर मैं उसे नहीं लूँगा मुझे भी उतना ही बुरा लगेगा अगर किसी ने बोपी को मुझसे ले लिया तुम्हें एक आर्म शेल्ट हो है ना मैं किसी मुकाबले में तुम्हें तोप की गोलों की तरह इस्तिमाल कर सकता हूँ तो क्या कहते हो मैं तुम्हें बुलाओंगा बैंगो तुम्हें पसंद आया ना तो मेरे पहले मैच की शुरुआत बढ़िया रही है ना प्रॉंटो प्रॉंटो तो तुम यहां हो हा बोलो मैं यहां हूँ तुम हार गए तो मैं कोई यह नहीं नोकरी नहीं ढूड़ रहा पर तुम्हें देख कर लगता है कि तुम जीत गए हो तो क्यों ना हम एक दूसरे पर इल्जाम लगाना बंद कर रही जी और आगे के मुकाबले के बारों में सोचें हमें हमारा विनर मिल गया वो है चान्पुल कमराजिलेशन्स मैं भी मेरा पहला राउंट जीता हूँ मैं तुहें नहीं जानता क्या मने तुम्हें बताएंगी तुम्हारी जीत पर मैं कितना खुश हूँ अगला मुकाबला है दे किंग आफ स्लिंग का ट्रिक्डिस दिश्टे अब अपनी हार मानलो किंग आफ स्लिंग के सामने ये तुम्हारी बत पक के लिए ये फड़ फड़ाने के लिए अरेस वाले से मेरी जीत पकी क्या बात है पर लगता है कोई हार गया है न कहीं कहा तुम्हें देखना चाहिए था कैसे मैंने उसे धूल चटाई हूँ टॉक्ट्र ब्लैक पर क्या आप चाहते कि मैं उस पर अभी भी नज़र रखूँ निकलो यहां से मैं समझ या मुझे क्या करना है कमोन दोस्तों और तेज हम अभी तक रॉक लॉक गुफा के आधे रास्ते तक भी नहीं पहुंचे और मुकाबला बस आधे घंटे में शुरू होने वाला है कॉर्ड मैं तुमसे पूछते ही वाला था केव ट्रोल्स असल में बहुत अच्छे इंजिनियर्स होते हैं न अब मैं खुद की क्या तारीफ करूँ तो फिर तुम स्लक्स लिंगा क्यों बने मेरा समुदाय चाहता था कि मैं अपने डाट का बिजनस समालू आज हम जितने भी ब्रिज इस्तिमाल करते हैं वो मेरी ही फैमली ने बनाए है पहरा उत्तर तोड़ने से कई ज्यादा मजा स्लक्स लिंगिंग में ही आता है क्यों हाँ बिल्कुल सही का जी और मैं एक बहुत ही भाईतरी ट्रेकर परिवार से हूँ न तुम्हारी क्या कहानी है ट्रिक्सी मैं ठक चुकी थी ये देकर कि कुछ बदमाश मेरे घर में खुसकर परिशान कर रहे थे आखे शेन की जगे किसी ना किसी को तो लेनी ही थी मेरे अलावा कोई बेज काम को करना नहीं चाहता था इसलिए मैं फिल्म बना भी हूँ ताकि लोगों को पता चल सके कि फ्लत तेरा में क्या अच्छा हो रहा है और क्या बुरा और एक्स्प्लोर करना मेलेनाइट की सबसे बड़ी कला है जी इससे मुझे याद आया हम सब आखिर है कहां प्रॉंटो मैं तुम्हें एक शॉटकट से लेका आया हूँ ना वो तो शैडो क्लैन मार्किंग्स है क्या ये उनका इलाका है है नहीं था पर अब कई सालों से उनको किसी ने नहीं देखा दोस्तों मुझे लगता है अब वो वापस आ गये है कौन शैडो क्लैन मुझे हमेशा से उन्हें देखना था और अगर तुम उनके सरा भी नसीग गए तो तुम उन्हें पहली और आखरी बार देखोगे तो अब क्या करें भालो भालो ये इलाई क्या कर रहा है भागो यहां से तुम लोग यहां से निकलो मैं उनका जान बटाता हूँ ये एक अच्छा आइडिया नहीं था और क्या मैं उसे बचाना चाहिए अपना कमाल दिखाओ बोपी तुम सोच क्या रहे थे पता नहीं मैं क्या सोच रहा था मेरे डाड कहते थे कि उनसे निपटना आसान है जब वो गुपा की रक्षा करते थे तब उनका हमेशा इनसे सामना होता था हाँ पर तुम्हारे डाड थे विल शेन और तुम बहुत बड़े पागल रॉक लॉक गुफा उम्मीद है कि इस राउंड में कुछ अच्छा होगा और अगला राउंड है प्री और प्री टिल पाइट अपने आपने पार्टनर्स चुन लो तो क्या ख्याल है ओ चलो भी ये इतना भी बुरा नहीं है अपने आपको बचाओ यहाँ पर आओ ऐसे ये तीनो है कौन? ये तीनो पावर ट्रिप्लेक्स हैं लोग इने पावर ट्रिप्स भी कहते हैं ये जब से पैदा हुए आपके ट्रेनी कर रहे है और ये तीनो कुछ करने के पहले ही जान देते हैं कि उन्हें करदा क्या है आप तुम सबा मैच का मज़ा ले रहे हो वो भले ही विल्शेन का बेटा है पर उसे ये सारी चीजा मैंने ही सिखाई है ना सिर्फ यही छोड़ करूँ और वो भी उस पर फिर से हिट मारो ब्रादार ठीक है सिस्टर वो रुको उन तीनों में से एक लड़की है हमें भी उनकी तरह एक जुट होकर लड़ना चाहिए अपने स्लक्स दिखाओ कॉड तुम फॉस्फरो का इस्तमाल करो ट्रिक्सी आरकिंड हमारे काम आएगा उसके बाद बारी है बैंगा की एक नए स्लक को समझने में कई हफते लग जाते हैं ही इलाए और कभी-कभी तो महीने तुम शूट तो कर लोगे पर अंचाम तेरा बहुत मुश्किल होगा ऐसा शरूरी नहीं कि तुमने जोस्लक जीता है वो वैसा ही करे जैसा तुम चाहते हो मैं जानता हूँ मैं ये पहली बार कर रहा हूँ पर मुझे इस पर पूरा बरोसा है अब ही अब हाँ देखा ये मेरी भाईतरीं का आला है विनासे पीन शेट येस हाइफ फाइब ओ चलो भी सब लोग देख रहे हैं ठीक है कोई बात नहीं गुट हमें आगे भी इसी तरह खेलते रहना चाहिए ये बात गलत नहीं होने चाहिए मोरस मेरा वक्त बहुत कीमती है ड्राइवर रॉकलाफ को फा ले चलो डॉक्टर ब्लैक को स्लग मैच देखनी है तो चलो देखते हैं कि इस नए शेन में कितना दम है इसे जाए इसे का स्वाइनल्स में है क्या बात है इलाई, कॉंग्रेट्स थैंक्स मैंने अब ही सुना, मुझे माफ करना नहीं, मैं जीत गया, मैं फाइनल्स में हूँ हाँ, और तुम्हारा मुकाबला जॉन बुल के साथ है देखो उसने मेरा क्या हाल किया है तुम्में हुनर नहीं है और नहीं तुम्हें वो बात है जिससे तुम उसके रामस से लड़ सको मुझे ये कहने में खुशी नहीं हो रही पर वो तुम्हें अहरा देगा इलाई क्या बात है क्या इलाईशन आटोग्राफा नहीं दे रहा कोई बात नहीं ना उसकी जगा मैं दे दूँगा और इसमें देखो पैसेंजर कौन है डॉक्टर ब्लैक वो यहां क्या रहे है तुम्में से इलाईशन कौन है शांत रहो बुप वैसे ये है कौन डॉक्टर थारियस ब्लैक तुम्हारे पापा ने कभी बताया नहीं लोग कहते हैं कि आखरी बार तुम्हारे डाइट को इसी ने देखा था अभी अभी जो तुम्हारे दोस्तों ने कहा वो सच है विल्शेन एक सच्चा ही रो था आज मैं उन्हें की वज़ा से जिन्दा हूँ क्यों न हम कहीं और चल कर बात करें मेरे दोस्त भी मेरे साथ आएंगे हाँ हाँ क्यों नहीं घबराओ मत दोस्तों हम सिर्फ बाते करेंगे खुद की ट्रेन होने का फायदा ये है कि तुम कभी भी और कहीं भी वड़े आराम से सफर कर सकते हो कितना साफ थाई जी ऐसा लग रहा है जैसे मैं हवा में दे रहा हूँ तो विल्शेन का एक बेटा भी है मुझे तो पता ही नहीं था शेन के परिवार के काफी राज है क्या आप मेरे पापा के दोस्त थे? दोस्त? ऐसा कह सकते हो पर तुम्हारे पापा और मेरे बीच खुछ गलत फहमिया थी पर वो तो पुरानी बाते हैं अब हम दोनों एक नई दोस्ती की शरुवात कर सकते हैं क्या पता आगे चल कर एक साथ काम करें मुझे पता चलाई कि तुम्हारे पास लग्स की कमी है इसे मेरी तरफ से एक दोस्ता है उस लग्स को क्या हुआ है? क्यूं? मैंने उसे और बहतर बनाया है लेकिन मेरी पहली कुछ कोशिशें ज्यादा काम्याब नहीं रही पर अब ये मेरी रचना है ये कोई रचना नहीं है तुमने इसे बना दिया है एक तरह का गूल गूल? अच्छा नाम है तुम स्लक्स के साथ ऐसा नहीं कर सकते वो यहां के हर ताले की चावी है तुम स्लक्स तेरा को बरबाद कर दोगे ये मैं पहले भी सुन चुका हूँ मैं ही बेबकूफ था जिसने सोचा कि तुम मुझसे दोस्ती करोगे अब जाओ यहां से इस चोटे से मुकाबले में तुम भले ही खुद को हीरो समझ रहे हो पर अगर फिर कभी मेरे राज्टे में आए तो तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा मैं नहीं जानता कि तुम कौन हो शायद बोपी जानता है और वो तुम्हें पसंद नहीं करता और नहीं मैं मैं यहां का नया शेन बरूँगा इसकी आदर डाल लो वो सिर्व एक बच्चा है उससे हमें कोई खत्रा नहीं बास पर ये मत भूलो कि वो भी एक शेन है और जब लोगों की रक्षा ये नया शेन करेगा तब ये हमारा काम दिगाड सकता है डॉक्टर ब्लाइक आपको क्या चाहिए कि तुम आज के फाइनल्स में जीड़ो पर मेरी लड़ाई एक बच्चे से है एक बच्चे से नहीं एक शेन से है एक शेन को कभी कम मत समझना मुझे तुम्हारे एस लक्स नहीं चाहिए अपनी हद मेरा हो वरना तुम जानते हूं मैं क्या कर सकता हूं तुम मेंसे उस बच्चे के खिलाफ इस्तमाल करोगे तुम बाद जो भी हो अपने डैट की वज़े से हो उन्होंने ही तुमें सिखाया होगा शायद तुम नहीं जानते मेरे पापा कबके जा चुके है और मुझे ये चलाना किसी ने नहीं सिखाया इलाए बात कम करो और याद करो जो मैंने तुमें सिखाया है जर अप फिर बताओगे व्लाक्टिंग करता मात मत करना प्अटिंगे जिए से वाद करेंगी बताओगे उन्होंने जार्णाए अट्टिंगे